Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। ट्वेल्थ सीबीएसई बोर्ड परीक्षा कैंसिल होने के बाद गवर्नमेंट के सामने अभी नीट व जेई को भी कैंसिल करने का प्रेशर बढ़ने लगा है। तमिलनाडु गवर्नमेंट ने तो पीएमओ को नीट कैंसिल के लिए लेटर भी लिखा है, लेकिन केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने साफ संकेत दिया है कि नीट व जेई की एग्ज़ाम कैंसिल नहीं होगी। सिचुएशन नॉर्मल होने के बाद इसको तुरंत कंडक्ट करवाया जाएगा। एनटीए ने अगले सप्ताह तक एग्जाम शेड्यूल जारी करने के संकेत भी दिए हैं। एजुकेशन मिनिस्ट्री और एनटीए के संबंध एनटीए ने इस संबंध में पीएमओ से भी स्वीकृति ले ली है। एजुकेशन मिनिस्ट्री का मानना है कि इस साल सीबीएसई ट्वेल्थ बोर्ड और काफ़ी सारे स्टेट बोर्ड की ट्वेल्थ की एग्ज़ाम कैंसिल होने के कारण उनके मार्क्स असेसमेंट के अकॉर्डिंग दिए जाने से उन मार्क्स की मेरिट के अकॉर्डिंग प्रतियोगी परीक्षाओं में एडमिशन उचित नहीं है। तो बच्चों, अभी आपको ज़्यादा दिन इंतज़ार नहीं करना होगा, जल्दी ही हमें नीट व जेईई मेन के बारे में कोई अपडेट ज़रूर मिलेगी। अभी काफ़ी सारे स्टूडेंट पोस्टपोन्ड के बारे में कमेंट्स कर रहे हैं, तो इस विषय में मेरा ये मानना है कि एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड तो होगी मगर ज़्यादा समय के लिए नहीं होगी। ये अगस्त लास्ट या सितंबर मिड तक हो सकती है। नीट के exam date के बारे में एनटीए की आरटीआई की रिप्लाई से काफ़ी स्टूडेंट परेशान हैं, तो मैं आपको बता दूं कि आरटीआई में जो ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन होती है वही दी जाती है, फ्यूचर को प्रेडिक्ट नहीं किया जाता है। फिर भी आप अपने स्टडी का शेड्यूल एक अगस्त के अकॉर्डिंग बनाकर रखें, अगर पोस्टपोन्ड होती है तो उसके अकॉर्डिंग शेड्यूल तैयार हो जाएगा। तो उम्मीद है कि आप अपने स्टडी अच्छी तरह से करेंगे। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, जैसे ही इसके बारे में कोई अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। इसी के साथ मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।